मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2024 में अनंत चतुर्दशी कब है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और चतुर्थी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में अनंत चतुर्दशी व्रत का विशेष महत्व होता है। अनंत चतुर्दशी प्रत्येक वर्ष भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाई जाती है, जिसे अनंत चौदस के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु का पूजन करने का विधान है। अनंत चतुर्दशी को अनंत चौदस के नाम से भी जाना जाता है। इस व्रत में भगवान विष्णु के अनंत रूप की पूजा होती है। इस दिन भगवान गणेश विसर्जन भी किया जाता है, इसलिए इस पर्व का महत्व और भी बढ़ जाता है। मित्रों, अब पूजन करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। अनंत चतुर्दशी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प लें और पूजा स्थल पर कलश स्थापित करें। कलश पर अष्टदल कमल की तरह बने बर्तन में कुश से निर्मित अनंत की स्थापना करें। इसके बाद एक धागे को कुमकुम, केसर और हल्दी से रंग कर अनंत सूत्र तैयार करें। इसमें चौदह गांठें लगी होनी चाहिए। इसे भगवान विष्णु की तस्वीर के सामने रख दें। अब भगवान विष्णु और अनंत सूत्र की पूरे विधि विधान के साथ पूजा करें। पूजन करने के बाद अनंत सूत्र को बाजू में बांध लें। इसके बाद ब्राह्मण को भोजन कराना चाहिए और सब परिवार सहित प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में अनंत चतुर्दशी 17 सितंबर दिन मंगलवार को पड़ेगी। अनंत चतुर्दशी पूजा करने का शुभ मुहूर्त है सुबह छः बजकर सात मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा।
यानी पूजा करने की कुल अवधि होगी पाँच घंटे उनतालीस मिनट। चतुर्थी तिथि शुरू होगी 16 सितंबर 2024 को दोपहर तीन बजकर दस मिनट पर। चतुर्थी तिथि खत्म होगी 17 सितंबर 2024 को दोपहर ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर।